दोस्तों, आज कॉम्पिटिटिव English के आर्टिकल कंटेंट को हम पढ़ेंगे। आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट रहता है कंपटीशन English में। आपके कंपटीशन Exam के लिए आर्टिकल महत्वपूर्ण है, बहुत आसान है, इसे और ज़्यादा हम आसान यहाँ पे बनाएंगे। तो आप देखेंगे आर्टिकल जो है, आर्टिकल ए एन, यहाँ पे आप देखें कि आर्टिकल ए और एन, अब दोनों की बात करें हम यहाँ पे, ए, ए एन दा आर्टिकल कहलाते हैं, यानी कि ए एन और दा ये आर्टिकल कहलाते हैं। ए एन इंडेफिनिट और वहीं दा इंडेफिनिट आर्टिकल कहलाया जाता है। आर्टिकल इंडेफिनिट जो है वो ए और एन है और जो डेफिनेट है वो है दा। आपको शायद पता होगा कि टी एच ई को हम दा भी पढ़ते हैं और साथ में दी भी पढ़ते हैं, दोनों फॉर्म में हम इसे पढ़ सकते हैं। आगे हम देखें, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, आर्टिकल ए एन दा जो है, ए एन दा, ये तीनों जो है आर्टिकल के रूप में प्रयोग होते हैं। ए एन इंडेफिनिट और दा जो है वो डेफिनेट कहलाता है। फॉर एग्जाम्पल, यह किताब है, this is a, this is a book. उसने गाना गाया, दिस इज आ बुक, ये किताब है। वहीं हम बात करें कि उसने गाना गाया, शी सैंग्स अ सॉन्ग। यह छतरी है, दिस इज एन अम्ब्रेला। तो यहाँ पे प्रयोग किया गया एन प्रयोग किया गया, ए प्रयोग किया गया। तो ये इन हिंदी वाक्यों में एक नहीं होते हुए भी इनका अंग्रेजी अनुवाद करते समय हमने ए एन का प्रयोग किया, हिंदी वाक्यों में एक नहीं होते हुए भी, तो हमने इनका ए और एन में अनुवाद किया। वाक्यों में सिंगुलर काउंटेबल नाउन से पूर्व, जो सिंगुलर है काउंटेबल नाउन के पूर्व, यदि वो अनिश्चित है, यदि वो अनिश्चित है, for example article a an का प्रयोग अवश्य किया जाता है, दैट इज इंपॉर्टेंट। वाक्यों में सिंगुलर काउंटेबल, जो सिंगुलर है काउंटेबल है, वहां पे that is this is book ऐसा नहीं लिख सकते, हम लिखेंगे दिस इज अम्ब्रेला, ये भी नहीं लिख सकते। हम वहां पे क्या लिखेंगे, दिस इज अ बुक, हमें वहां पे लिखना पड़ेगा दिस इज अ बुक, हमें वहां पे ए लगाना पड़ेगा एक के लिए, और वहीं हमें यहाँ लगाना पड़ेगा एन, यहाँ पे दिस इज एन अम्ब्रेला। तो आगे हम देखें कैसे इनका प्रयोग होता है, आर्टिकल का प्रयोग कहाँ होता है। फॉर एग्जाम्पल आप देखें, आर्टिकल का प्रयोग कहाँ होता है? शी इज़ एन एक्सीलेंट. कई लोग एक्सीलेंट देख तुरंत एन का प्रयोग कर देते हैं, परंतु इस वाक्य में कोई आर्टिकल का प्रयोग नहीं होगा क्योंकि एक्सीलेंट के बाद कोई भी नाउन नहीं है। जब एक्सीलेंट के बाद कोई नाउन नहीं है तो वहाँ पे आर्टिकल का प्रयोग नहीं होगा। For example, she is an excellent student. अगर यहाँ पे एक्सीलेंट के बाद नाउन लगा तो वहाँ पे आर्टिकल का प्रयोग हुआ। हमें पता है दा ए एन। तो हमने शुरू में पढ़ा कि दा जो है, ए और एन जो है वो सिंगुलर उसके लिए प्रयोग में लगाया जाता है, और आर्टिकल का जो प्रयोग है वो डेफिनेट इनडेफिनेट कहलाता है। डेफिनेट फॉर्म में वो दा होता है। आर्टिकल का प्रयोग नाउन से पहले होता है। आर्टिकल का प्रयोग नाउन से पहले होता है। She is a student, she is a student. अगर नाउन की विशेषता बताने वाला एडजेक्टिव वाक्य में मौजूद हो तो आर्टिकल का प्रयोग एडजेक्टिव से पहले होगा। फॉर एग्जाम्पल, यहाँ भी आप देखें कि अगर नाउन की विशेषता बताने वाला एडजेक्टिव, जैसे for she is an excellent, ये एक्सीलेंट जो है यहाँ पे एडजेक्टिव है, she is an excellent student, तो नाउन की विशेषता एडजेक्टिव के होगा तो आर्टिकल का प्रयोग एडजेक्टिव से पहले होगा। ये भी आपने अभी किया। तो आगे है जैसे ए एन का प्रयोग कहाँ किया जाता है, दैट इज इंपॉर्टेंट, यहाँ से शुरू करें। ए एन का प्रयोग अनिश्चित इनडेफिनेट सिंगुलर नाउन से पूर्व किया जाता है। निश्चित होने पर नाउन के पूर्व दा का प्रयोग किया जाता है। आप देखें अगर इनडेफिनेट है तो वहाँ पे ए और एन लगेगा, यानी अनिश्चित है, और बिल्कुल ही निश्चित है तो वहाँ पे इनडेफिनेट लगेगा। यहाँ पे ये बता रहा है सामने कि द ए एन का इंडेफिनेट आर्टिकल कहा जाता है। आगे आप देखें उदाहरण के तौर पर I have a car, this is an orange, he sang a song. आप देखें कि यहाँ पे this is an he he sang a song, Ram is a student. तो दूसरे नंबर पे जिस शब्द से पूर्व ए एन का प्रयोग करना है, यदि उस शब्द के उच्चारण की प्रथम ध्वनि फर्स्ट साउंड ऑफ प्रोनाउंसिएशन स्वर है तो एन का प्रयोग होगा, तो वहां पे एन का प्रयोग होगा। यदि यह ध्वनि व्यंजन है तो ए का प्रयोग होगा। फॉर एग्जाम्पल, ये सिंपल भाषा में हम बात करें, ए का प्रयोग जितने भी कॉन्सोनेंट हैं आपके वहाँ पे जो ए लगेगा, लेकिन वहाँ पे अगर वॉवल वर्ड है, अगर ए ई आई ओ यू का स्वर वहाँ पे आता है तो वहाँ पे एन का प्रयोग होगा, जैसा कि हम पहले से इसको जानते हैं। अंग्रेजी भाषा में ए ई आई ओ यू वॉवल माना गया है। कई शब्द इन वॉवल से शुरू हो सकते हैं, लेकिन मुख्य बात यह है कि उस शब्द के उच्चारण की हिंदी वर्णमाला के, अ, आ, ई, ई, उ, उ, ए, ऐ, औ, ओ स्वर माने जाते हैं। यानी हिंदी वर्णमाला का ही ट्रांसलेट करें तो ये वाले जो वर्ड हैं इनके ही ये माने गए हैं। तो यहाँ पे हम देखें for example an umbrella, a union, a one rupee note, a university, a year, a honest man. आगे हम थोड़ा चलें तो ये शब्द का प्रथम लेटर क्या है, ये महत्वपूर्ण नहीं है, महत्वपूर्ण है उसके उच्चारण की प्रथम ध्वनि, फर्स्ट साउंड ऑफ प्रोनाउंसिएशन, ये इंपॉर्टेंट है। आप यहाँ देखें अंग्रेजी भाषा में एक स्वर, एक अक्षर कई प्रकार की ध्वनि हेतु प्रयुक्त होते हैं। जिन अक्षरों को स्वर ए ई आई ओ यू माना गया है उनका उच्चारण बहुत बार व्यंजन कॉन्सोनेंट्स की तरह होता है। बहुत से व्यंजन कॉन्सोनेंट स्वर का उच्चारण देते हैं, यानी व्यंजन जो है कॉन्सोनेंट स्वर का उच्चारण हो सकता है। शब्द का प्रथम अक्षर एम, एफ, एच इत्यादि हो, लेकिन प्रथम उच्चारण शब्द ध्वनि स्वर हो तो ऐसे शब्दों से पूर्व एन लगाया जाता है। आप देखें इसके जो उदाहरण जैसे एन आवर, एन ऑनर, यहाँ पे honourable person, honest man, here, house, ये सारे जो शब्द हैं, honourable, the historical moment, a young person, ये जितने भी वर्ड हैं यहाँ पे आप देखें कि ये जो इनका स्वर है वो आ रहा है वहाँ पे वोवल शब्द का। तो अगर वोवल शब्द यहाँ पे आता है तो आप देखें कि इसको करने के लिए वोवल शब्द जैसे ही आएगा तो आप देखें कि वहाँ पे इसका शब्द जो है वो अपने आप वहाँ पे एन लगाया जाएगा। आगे थोड़ा चलें तो यहाँ देखें हम आगे है, आ, आगे, आ, आगे है use of indefinite article a and an. Use of, use of indefinite article a and an. अब इसका यूज़ पे हम चलेंगे। पहले हमने देखा कि ये प्रयोग कहाँ किए जाते हैं, अब इसका यूज़ कैसे करेंगे उस पर हम ऊपर हम बात करेंगे। तो यहाँ पे आप देखें सिंगुलर काउंटेबल नाउन से पूर्व, सिंगुलर काउंटेबल नाउन से पूर्व ए एन का प्रयोग किया जाता है। काउंटेबल का अर्थ है जिस, जिसको गिनती की जा सकती है। अगर नाउन का प्रयोग ना है, ना हो तो आर्टिकल का प्रयोग नहीं होगा, तो आर्टिकल का प्रयोग भी नहीं होगा अगर वहाँ पे नाउन का प्रयोग ना है। जैसे I have a pen, आप देखिए नाउन है, शी हैज़ आ कार, उसके बाद नाउन है Ram has an umbrella, she is a housewife. तो नॉइस अनकाउंटेबल नाउन है, फिर भी इसके साथ आर्टिकल ए का प्रयोग होता है। ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे ये, ये नोट रखने वाली बात है कि कहता है कि she is a, a noise जो है वो अनकाउंटेबल है और फिर भी वहाँ पर क्या लगाता है, do not make a noise. तो आप देखेंगे जो काउंटेबल है वहीं ए और एन का प्रयोग होता है, लेकिन ये रेयर केस है, तो आप ये याद रखें डोंट मेक अ नॉइस, हमेशा नॉइस के साथ आ लगाया जाता है। आगे हम देखें तो दैट इज एक्सप्लेनेटरी। तो वाक्यों में व्हाट हाउ के साथ सिंगुलर काउंटेबल नाउन से पूर्व ए एंड एन का प्रयोग किया जाता है। What a grand building, what a pretty girl. तो आप इन केसेस में, ये रेयर केसेस हैं जो आपको याद रखने हैं, आपको बहुत competitive Exam में बहुत काम आने वाले हैं और ख़ासकर आर्टिकल केस में। तो यहाँ पे इनका प्रयोग किया जाता है ए का प्रयोग। यदि तीसरे नंबर पे है प्रति माह प्रति वस्तु कीमत के संदर्भ में प्रयोग करने पर आपको ए एन का प्रयोग किया जाता है। This car runs twenty kilometres a litre. तो यहाँ पे आप देखें, यहाँ पे ये लगाया गया प्रति माह प्रति वस्तु कीमत के संदर्भ में भी वहाँ पे ए और एन का प्रयोग किया जाता है। जैसे I earn rice ten thousand a month, तो यहाँ भी आप देखें आ का प्रयोग हुआ है। और आगे आप देखें this train runs seventy kilometre an hour, an hour feet and a hundred thousand million dozen, जितने भी वर्ड हैं ये सारे यहाँ पे हम देखें, ये वर्ड अब फीट की बात करें, थाउजेंड की बात करें, मिलियन की, दर्जन की, कपल की, इन सब के साथ यहाँ पे जो है इसका प्रयोग किया जाता है। कुछ गिनती बताने वाले शब्द जैसे for, for example hundred, thousand, million से पूर्व ए लगाया जाता है। जैसे ए दर्जन, अ दर्जन pencils were bought by her, I have a hundred pens, तो यहाँ पे भी इसका प्रयोग किया जाता है। <clears throat> आगे हम बात करें तो हाफ फ्रैक्शन से पूर्व भी, अ, प्रयोग किया जाता है। फॉर एग्जांपल 22 मीटर, अ, क्वार्टर मीटर, जैसे for example three, uh, by one by two kilometre here and half of kilo, तो इनमें भी इनका प्रयोग होता है। She has to run half mile every day, तो यहाँ भी हम इसका प्रयोग कर सकते हैं। छठे नंबर पे हम देखें, जब वाक्य में वर्ब क्रिया का प्रयोग नाउन की तरह किया जाता है तो उससे पहले ए एन का प्रयोग होता है। यानी कि जब वर्ब क्रिया का प्रयोग, जैसे for example he goes for a walk daily, तो वर्ब क्रिया यहाँ पे he has gone for a ride. तो जब वाक्य, जब वाक्य में वर्ब क्रिया का प्रयोग नाउन की तरह किया जाता है, यानी कि उससे नाउन बनाया जाता है, तो वहाँ पे उससे पहले ए और एन लगाया जाता है। I want to have a drink, जैसे for I had a long talk with them, तो आपको वर्ब क्रिया जो है नाउन की तरह अगर यूज़ किया जाता है तो वहाँ पे ए और एन लगाया जाएगा, that is also be important. आगे हम बात करें तो मैनी, रैदर, क्वाइट, सच के बाद यदि सिंगुलर नाउन आता है तो नाउन से पूर्व ए एन का प्रयोग होता है। For example many a citizen, many a citizen would welcome such a change, it is rather a party, it was quite an impossible task, it was such a foolish decision. तो इनके पास आप देखें, इनसे पहले भी यहाँ पे ए लगा, यहाँ पे एन लगा, यहाँ भी ए लगा और यहाँ भी आ का प्रयोग हुआ। आप ए और आ प्रोनाउंसिएशन में फ़र्क है, आप ए आ <clears throat> तो यहाँ पे देखें आप कुछ नेक्स्ट में, दैट इज द एट्थ, एट्थ में कुछ विशेष फ्रेजेस में ए एन का प्रयोग होता है, ये भी ठीक है। जैसे in a fix, in a hurry, in a nutshell, make a noise, make a foot, keep a secret as rule, at a stone throw, a short while ago, at a loss, take a fancy to take, take an interest in, talk, take sorry take a take a liking. तो इन सारे फ्रेजेस के साथ भी इनका प्रयोग ए और एन का होता है। जैसे for never tell a लाई, तो यहाँ पे आप देखें never tell a lie, don't make a noise, twelve inches make a foot. तो इनमें फ्रेजेस में इनमें आर्टिकल का प्रयोग हुआ। हम जानते हैं कि ए और एन जो है अनिश्चितता को प्रकट करते हैं, इंडेफिनिट को, तो वहाँ पे इसका प्रयोग किया जा रहा है। आगे हम चलें, द फ्रेजेस के साथ आर्टिकल प्रयोग नहीं होता है कुछ के साथ, जैसे ये इंपॉर्टेंट है, आप इसे याद रखें तो ये आपके लिए आसान हो जाएगा। To lose heart, to set foot, to give ear, at home, last but not least, to catch fire in brand, in band, set on fire by car, bus etcetera, at last by mistakes, in danger, to take heart. इनके साथ आर्टिकल का प्रयोग नहीं होता है। आगे हम देखें तो I am at a home इसका एग्जाम्पल है, the house was set on fire. तो आगे हम देखें ए और एन का प्रयोग किन स्थिति में नहीं करना चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमने पहले पढ़ा कि कहाँ का हो सकता है, लेकिन यहाँ पे है कि कहाँ नहीं किया जाना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल किसी भी प्लूरल नाउन से पूर्व ए एन का प्रयोग नहीं किया जाता है। आ बॉयज सिंपल है, ये प्लूरल है तो यहाँ पे क्योंकि ए जो है वो सिंगुलर को बताता है, एन भी सिंगुलर फॉर्म को बताता है, तो यहाँ पे a boys, a boys have come, ये गलत है, ऐसा हम प्रयोग नहीं करेंगे। नंबर दो पे चलें, अनकाउंटेबल नाउन, जो अनकाउंटेबल है से पूर्व ए एन का प्रयोग सामान्यतः नहीं किया जाता है। जैसे एडवाइस है, अकोमोडेशन है, बैगेज है, लगेज है, न्यूज़ है, परमिशन है, प्रोग्रेस है, सीनरी है, वेदर है, ट्रैफिक है, नॉलेज है, तो आप देखें इन केसेस में भी यहाँ पे इसका प्रयोग नहीं किया जाता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे दिया जैसे म्यूज़िक है, वाइन है, इक्विपमेंट है, ये सारे के सारे अनकाउंटेबल हैं। तो यहाँ पे जो है स्टेशनरी है, क्रोकरी है, पोस्टेज है, तो यहाँ भी जो है इनका प्रयोग नहीं था। He gave me an advice, remove and an, तो यहाँ पे एडवाइस के लिए एन कर यहाँ से निकाला जाएगा। Money, jewellery, breakage, work, evidence, ये सारे के सारे यहाँ पे यूज़ किए गए, तो वहाँ पे जो अनकाउंटेबल है वहाँ पे इनका प्रयोग नहीं होगा। I will buy a furniture today, तो फर्नीचर जो है वो अनकाउंटेबल है और यहाँ पे ए नहीं लगेगा। तो आप इसका खास ध्यान रखें, बिल्कुल आसान है आर्टिकल करना कि जो अनकाउंटेबल है वहाँ पे इनका प्रयोग नहीं होगा। और कुछ केसेस में जैसे मेक अ नॉइस जो बताया, वहाँ पे सिर्फ एक केस आपको बताया गया रेयर कि वहाँ मेक ए नॉइस में इसको लगाया गया। आगे हम चलें तो अनकाउंटेबल के पूर्व जब ए और एन का प्रयोग किया जाता है तो इनके साथ कुछ शब्दों का प्रयोग करके उन्हें काउंटेबल नाउन बनाना पड़ता है या बनाया जाता है। I have a piece of information for you, तो यहाँ पे आप देखें I had a slice of bread, तो ये जो वर्ड जो कुछ एक्स्ट्रा यहाँ पे यूज़ किए गए आर्टिकल को यूज़ करने के लिए, तो आर्टिकल यूज़ हुआ लेकिन वहाँ पे ए ओ एन का प्रयोग किया गया, लेकिन कुछ शब्द वहाँ पे लगाए गए कुछ रेयर केसेस में, आप उसको ध्यान से देखें। तो इन केसेस में हम लगा सकते हैं, लेकिन आपने इसका याद रखना है ए और एन, ए और एन जो हैं वो आपके अनिश्चित इनडेफिनिट को शो करते हैं, सिंगुलर फॉर्म में लगाए जाते हैं और कैसे उनका प्रयोग किया जाता है इसके बारे में हमने सारा पढ़ा, और कहाँ इसका प्रयोग नहीं किया जाता है, प्लूरल फॉर्म के साथ नहीं किया जाता है उसके बारे में, अनकाउंटेबल नाउन के साथ नहीं किया जाता तो उसके बारे में भी हमने पढ़ा। हम आपको बता दें कि हम Army गुरु की ऐप हमने एक नाम से बनाई हुई है, जहाँ पे आप और ज़्यादा मटेरियल और अच्छे तरीके से वहाँ पे पढ़ाया गया है। ये थोड़ा वीडियो फास्ट ट्रैक में बनाया गया, वहाँ बिल्कुल एक एक चीज़ को एक्सप्लेन किया गया है साथ में, तो आप उसको सब्सक्राइब करें। बहुत कम चार्जेस में वहाँ पे आपको पेपर्स भी वहाँ पे अवेलेबल होंगे और काफ़ी जैसे GK है, हिंदी है, math है, reasoning है, English है, सारे के सारे वहाँ पे कंटेंट आपको मिलेंगे। आगे बढ़े हम, use of definite article the. The का प्रयोग उस नाउन से पूर्व किया जाता है जो निश्चित या जिसकी चर्चा पहले से की जा चुकी है। दैट इज इंपॉर्टेंट, आप पहली लाइन ही याद रखें। इसका प्रयोग निश्चितता के लिए किया जाता है और साथ में जिसकी चर्चा हम पहले कर चुके हैं उसके दा जो किसी इसी कारण डेफिनेट आर्टिकल कहा जाता है, इसी के कारण इसको डेफिनेट आर्टिकल कहा जाता है। तो use of definite article the जो निश्चित है और जो जिसकी चर्चा की जा चुकी है। दा का प्रयोग करने के नियम, जब किसी पूर्व निर्धारित नाउन के बारे में कहा जाता है, पूर्व निर्धारित, जैसे once upon a time there lived a king, the king was very, यानी कि इससे पहले, इससे पहले चर्चा की गई है और चर्चा के बाद वहाँ पे नाउन के साथ दा लगाया जा सकता है। तो इसको आप ध्यान से ध्यान से देखें कि दा का प्रयोग, जैसे one day he met an old man, कोई बूढ़े व्यक्ति से मिला, the the old man was very poor. तो वहाँ पे फिर जो पूर्व में बात की गई है, अगर पूर्व में बात कर रहे हैं या की गई है तो वहाँ पे दा का प्रयोग किया जाता है। प्रथम वाक्य में किंग से पूर्व सर्वप्रथम ए का प्रयोग किया गया है, क्योंकि इंट्रोडक्शन के समय से पहले हमें ये ज्ञात नहीं था कि कहानी किस किसकी सुनाई जा रही है। बाद में दा का प्रयोग किया गया क्योंकि इंट्रोडक्शन के बाद किंग निश्चित हो गया। यानी कि बिल्कुल साधारण सी बात है कि अगर हम किसी से पहले पूर्व निर्धारित में हम किसी की बात कर रहे हैं या हम किसी के बारे में सुन रहे हैं तो बाद में दा का प्रयोग किया गया क्योंकि इंट्रोडक्शन के बाद किंग निश्चित हो गया, ये बात निश्चित हो गई कि हम किसके बारे में बात कर रहे हैं। इसी प्रकार ओल्ड मैन से पहले सर्वप्रथम प्रयोग किया गया, लेकिन बाद में दा, क्योंकि तीसरे वाक्य में ओल्ड मैन का उल्लेख पहली बार हो रहा है, लेकिन चौथे वाक्य में ऑलरेडी इंट्रोड्यूस हो चुका है। तो जब हम चर्चा कर रहे हैं, जब हम बात कर रहे हैं, तो उस बात में हम पहले से किसी को इंट्रोड्यूस कर चुके हैं या हम उसके बारे में बात कर रहे हैं, तो तब ये निश्चित हो गया कि हम किसके बारे में बात कर रहे हैं या किस संदर्भ में हम अपना काम कर रहे हैं, तो वहाँ पे दा का यूज हुआ। और next example, the man in right sorry the man in white shirt is my brother. तो जो निश्चित है कि जिसने वाइट शर्ट डाली है वहीं पे दा लगा, द मैन, इतने लोगों में जिसने वाइट शर्ट डाली है बिल्कुल निश्चित है वही मेरा भाई है। The boy standing near the gate is my brother, यानी कि जो ये निश्चित है कि जो गेट के पास बिल्कुल खड़ा है वही मेरा भाई है। इन बी और सी में दा का प्रयोग एक निश्चित निर्धारित नाउन की तरफ इंगित करता है कि ये निश्चित है कि ये मेरा भाई है। आगे हम चले, use of article with different kinds of noun. Different kinds of noun की हमने संज्ञा के बारे में पहले पढ़ा ही है। किसी भी व्यक्ति अथवा स्थान के नाम के साथ आर्टिकल का प्रयोग नहीं होता। ये नहीं कि चलते फिरते आप किसी के साथ भी लगा दो। For example, Ram is an ideal ideal son, तो यहाँ देखें Rome is an ancient city, तो यहाँ पे नहीं कि चलते फिरते किसी के साथ भी आप दा लगा दो। राज्यों के नाम के साथ आर्टिकल का प्रयोग नहीं होता। अपवाद, किसी भी देश के नाम के साथ आर्टिकल का प्रयोग नहीं होता। आप देखिए राज्यों के साथ दा हिमाचल, दा पंजाब, दा हरियाणा हम ऐसे नहीं लगा सकते हैं। अपवाद किसी देश में आर्टिकल का प्रयोग नहीं होता है। तो आगे आप देखें, यदि देश के नाम में यूनियन, यूनाइटेड रिपब्लिक, किंगडम शब्द का प्रयोग हो तो आर्टिकल में दा लगता है। वही बात आ गई कि अगर उसमें यूनियन, यूनाइटेड ये शब्द आपने याद रखने, तो जैसे for example America and Russia, ये अलग है, यहाँ पे दा नहीं लगा, यहाँ पे दा का यूज नहीं हुआ। लेकिन अगर यहाँ पे the Soviet Union, the Soviet Union की बात करें या यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका की बात करें तो वहाँ पे ये शब्द के साथ वहाँ पे दा लगा, दा लिरिश रिपब्लिक, दैट द, यहाँ पे आप देखें दा लगा और यहाँ भी दा लगा। तो वर्ड जो है आपको याद रखने होंगे सिंपल कि यूनियन है, यूनाइटेड है, रिपब्लिक है, किंगडम है, अगर ये वर्ड आते हैं तो वहाँ पे दा लगेगा, अन्यथा कंट्री के साथ दा नहीं लगेगा। आगे हम चले, पर्वत श्रृंखला के साथ दा का प्रयोग होता है। पर्वत श्रृंखला the Himalayas, the Alps, the Aravalli is not a mountain range, hence the doesn't come before it. लेकिन पर्वत की चोटी के नाम के साथ आर्टिकल का प्रयोग नहीं होता। अगर चोटी की बात कर रहे हैं, जैसे मान लो कि दैट इज माउंट एवरेस्ट, तो the Mount Everest, the Mount Abu बात नहीं करें, हम नहीं लिखेंगे, हम लिखेंगे सिर्फ उसके श्रृंखला, पर्वत श्रृंखला के बारे में। हिमालयंस हैं, दा हिमालयाज है, आल्पस है, दा, लेकिन अरावली के साथ दा नहीं लगाएंगे। शिवालिक ना पहाड़ियाँ, जैसे पहाड़ी का नाम जो है उसके ऊपर दा नहीं लगेगा। तो ये आपने याद रखना है कि किसी इसके साथ, विशेष के साथ इसका प्रयोग नहीं किया जाएगा, लेकिन पर्वत की चोटी के नाम के साथ आर्टिकल प्रयोग नहीं होता है। थोड़ा आगे चलें तो पाँच नंबर पे है नेशनलिटी, राष्ट्रीयता व्यक्त करने वाले शब्दों से पूर्व दा का प्रयोग करें, लेकिन भाषा का प्रयोग ना करें। नेशनलिटी, राष्ट्रीय, राष्ट्रीयता की अगर बात करें तो उससे पूर्व जो है दा प्रयोग करें, लेकिन भाषा के, सॉरी यहाँ पे के और का लिखा है, लेकिन भाषा का प्रयोग ना करें। तो आप नेशनलिटी के साथ दा लगाएंगे, the Indian, the American, the Russian, जब बात करेंगे उस पर राष्ट्रीयता के तो दा वहाँ पे लगाया जाएगा। बीमारियों के नाम के साथ आर्टिकल का प्रयोग नहीं होता। The measles, the rickets, the mumps, the plague, ये आपको याद रखने हैं सिंपल। तो यहाँ पे बीमारियों के साथ भी आर्टिकल का प्रयोग नहीं होता है। सात नंबर पे चलें, नीचे दिए गए प्रॉपर नाउन के साथ आर्टिकल दा का प्रयोग करें। कुछ उदाहरण यहाँ पे दिए गए हैं। प्रॉपर नाउन नदियों के नाम, जैसे दा यमुना, तो दैट इज इंपॉर्टेंट, बहुत बार ऐसा आता है जो बिल्कुल डेफिनेट है कि इसका नाम, इनका नाम यही है, प्रॉपर नाउन है, दा गंगा, दा गोदावरी, दा सतलुज, तो नदियों के नाम के साथ दा लगेगा। समुद्र के नाम बिल्कुल निश्चित हैं, तो वहाँ पे the Arabian, the Caribbean Sea. महासागरों के नाम बिल्कुल निश्चित हैं, the Indian Ocean, the Pacific Ocean, the Atlantic Ocean, तो वहाँ भी दा का प्रयोग किया जाता है। द्वीप समूह के बारे में बात करें, द लक्षद्वीप, अंडमान निकोबार, ये सारे जो हैं निश्चित हैं। मैं फिर से बात कर रहा हूँ, दा जो आर्टिकल है ये बिल्कुल निश्चित है, जो निश्चितता का प्रमाण है तभी यहाँ पे दा का प्रयोग किया जाता है। भौगोलिक पिंड के नाम पर द सन, द वीनस, दिशाओं के नाम पर भी द ईस्ट, द वेस्ट, लेकिन यदि इनके साथ प्लेस का नाम जोड़ दी जाए तो दा का प्रयोग नहीं होता। दैट इज इंपॉर्टेंट, ये आपको याद रखना है। यदि The east, the west etcetera, यदि इनके साथ किसी प्लेस के नाम जोड़, जोड़ा गया हो दा का प्रयोग नहीं होगा। वेस्ट बंगाल जैसे फॉर एग्जांपल है that is the West Bengal. तो आप अगर आगे देखें, आप इसी तरह northern, southern, eastern and western से पूर्व आर्टिकल प्रयोग नहीं होता है। द नॉर्दर्न नहीं होगा, द साउथर्न नहीं होगा, तो यहाँ पे भी इनका प्रयोग नहीं होगा। For example the sun rises in the east, in the east, यहाँ पे he is going North America, northern America नहीं नॉर्थ अमेरिका। राजस्थान इज, यहाँ पे देखें यहाँ आर्टिकल का प्रयोग नहीं हुआ। Rajasthan is in western India, तो वहाँ पे ये जो वर्ड लगे तो वहाँ पे दा का प्रयोग नहीं लगा। तो आपको नेक्स्ट ये याद रखना है कि यहाँ पे आर्टिकल का प्रयोग नहीं होगा। आगे हम देखें खिलाड़ी, जैसे फॉर एग्जांपल खिलाड़ियों के नाम, तो खिलाड़ी के नाम जैसे हैं द बे ऑफ बंगाल, खाड़ी, सॉरी खिलाड़ी नहीं खाड़ी, द बे ऑफ बंगाल, वहाँ भी। रेगिस्तान के नाम द सहारा डेजर्ट, वहाँ भी दा लगेगा। नहरों के नाम, क्योंकि ये आप मैंने बताया कि ये निश्चित है, द स्वेज चैनल। समाचार पत्र के नाम the Hindu, the Times of India, क्योंकि ये निश्चित हैं तो इनके साथ भी दा का प्रयोग होगा। पवित्र ग्रंथ जो है द गीता, द बाइबल, तो इनके साथ भी जो है वर्ड है वो दा लगाया जाता है। लेकिन वाल्मीकि रामायण जैसे शब्द है कदम्बरी, बाणभट्ट कदम्बरी जैसी स्थिति में इससे पूर्व दा नहीं लगाया जाता, क्योंकि यहाँ धार्मिक ग्रंथ के नाम से पहले लेखक का भी नाम जुड़ा हुआ है, तो जहाँ लेखक का नाम जुड़ा होगा वहाँ पे दा नहीं लगेगा। तो ये आप ध्यान रखें इसका। ऐतिहासिक इमारतों के नाम जो हैं, ऐतिहासिक इमारतों में जैसे हम देखें कि यहाँ पे ताजमहल, द रेड फोर्ट, इन सब के साथ दा लगेगा। लेकिन बहुत सी महत्वपूर्ण बिल्डिंग्स, माउंटेन के नाम दो शब्द से, दो शब्द से बने होते हैं और जिनमें एक नाम किसी अन्य स्थान के लिए प्रयोग में लगाया जाता है, तो इसका नाम होता है। ऐसे नाम के साथ दा का प्रयोग नहीं किया जाता है। तो आप देखें कि जहाँ पे इनके फॉर एग्जांपल ये दिल्ली एयरपोर्ट, विक्टोरिया, तो लंदन जो, जय सिंह प्लेस, इंदिरा गांधी, तो इनके साथ जो है वहाँ पे ऐतिहासिक इमारतों के बाद इनके साथ दा नहीं लगाया जाता है। आगे हम चले आंदोलन के नाम, तो आंदोलन जैसे इंडियन मूवमेंट, उनके साथ संगठन के नाम द यूनाइटेड नेशंस, रेल हवाई मार्ग the Jet Airways, the Intercity, the Rajdhani Express, इनके साथ दा का प्रयोग होता है। राजनीतिक पार्टियां the BJP, the Congress, the Communist Party, इन सब के साथ दा का प्रयोग होता है। तो आगे हम देखें अधिनियम, संवैधानिक इकाई के नाम, इनके साथ सबके साथ दा का प्रयोग होगा। वाद्य यंत्र के नाम the flute, the violin, the flute, the violin, इन सब के साथ दा का प्रयोग होगा।
धार्मिक समुदायों के नाम, the Hindus, the Muslim, the Sikhs, article यहाँ पे भी निश्चित है। मैंने पहले बात की, जो निश्चित है वहाँ पे द लगेगा। व्यक्ति के पद से पूर्व द चेयरमैन, द डायरेक्टर, अगर एक संदर्भ में पद का उल्लेख है तो a director and an author इत्यादि हो सकता है, यानी ए एन का प्रयोग भी हो सकता है। आगे हम बात करें तो किसी आविष्कार के नाम से पूर्व, तो किसी आविष्कार के द टेलीस्कोप, किसी भी आविष्कार से पूर्व हम द का प्रयोग करेंगे। 24 पे है समिति, क्लब, ट्रस्ट या कुछ भी है तो वहाँ भी द का प्रयोग किया जाएगा। 25 में पे है वंशजों के नाम, मैराथन, ये मराठास, द मराठास, तो इनमें इनका प्रयोग द का प्रयोग किया जाएगा। शरीर के अंगों के साथ द पूर्व तभी होता है जब possessive adjective my, his etcetera के स्थान पर आर्टिकल का प्रयोग हो, जैसे ही he was wounded in the eye, तो यहाँ पे जो है हिज नहीं लगेगा, वहाँ पे लगेगा द आई, तो वहाँ पे हम इसका प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन इसकी कंडीशन है कि आपका पोजेसिव एडजेक्टिव वहाँ पे ना लगा हो, जैसे मी, हिज, हर, ये वर्ड है। तारीख के साथ, तारीख के साथ भी जो है दा का प्रयोग किया जाता है। सशस्त्र बल सेना के साथ भी दा का प्रयोग किया जाता है। ग्रहों प्लेनेट के साथ भी दा का प्रयोग किया जाता है। तो आगे हम देखें कि द होटल के नाम, होटल के नाम के साथ भी दा का प्रयोग किया जाता है। खेल ट्रॉफी या कप के साथ भी दा का प्रयोग किया जाता है। ये सारी चीज़ें आपने रिमेंबर रखनी है, आप डेली यूज इसे करते हैं, ये आसान रहेगा आपके लिए। युद्ध, क्रांति और सदी के नाम के साथ भी दा का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट इज दैट नीचे दिए गए प्रॉपर नाउन के साथ आर्टिकल का प्रयोग ना करें। अब कहाँ आर्टिकल का प्रयोग ना करें, दैट इज सो इंपॉर्टेंट। महीनों के नाम हैं, इनके साथ जो है आर्टिकल दा नहीं लगेगा। दिन है, दा संडे मंडे ऐसा नहीं लगेगा। विषयों के नाम है, मैथमेटिक्स है, फिजिक्स है, वहाँ भी दा नहीं लगेगा। मार्ग के नाम है, एम जी रोड है, द मॉल है, वहाँ भी दा, दा का प्रयोग नहीं होगा, यानी कि दा यहाँ पे नहीं लगेगा। मील्स के नाम है, लंच है, डिनर है, इनके साथ भी दा का प्रयोग नहीं होगा। भाषा के नाम है, English, हिंदी, यहाँ भी दा का प्रयोग नहीं किया जाएगा। हॉबीज़ के साथ गार्डनिंग, सिंगिंग, इनके साथ भी दा का प्रयोग नहीं होगा। खेलों के नाम हैं, यहाँ भी दा का प्रयोग नहीं होगा। झील के नाम है, यहाँ भी दा का प्रयोग नहीं होगा। द बुल्लर लेक ऐसा नहीं होगा। द हॉकी, द क्रिकेट नहीं लगाया जाएगा। नाउन कॉम्प्लीमेंट के पहले अपॉइंटमेंट, मेक, इफेक्ट, सेलेक्ट के साथ they elected him the president, तो ये ऐसा नहीं होगा। ये शब्द जो है अपॉइंटमेंट है, मेक है, बना रहे हैं, इलेक्ट कर रहे हैं, सेलेक्ट कर रहे हैं, तो वहाँ जो है दा का प्रयोग नहीं किया जाता है। ये अभी आप ध्यान रखें।
कॉमन नाउन के साथ, अब नाउन पे थोड़ी चर्चा कर लें कि नाउन के साथ कहाँ कहाँ ये यूज़ होता है। तो नाउन में हम देखें जब कोई वस्तु अंडरस्टूड होती है तो उससे पूर्व दा का प्रयोग होता है। उदाहरण के लिए काइंडली रिटर्न द बुक, तो हम पहले से जानते हैं कि हमने उसे किताब दी थी दैट आई है गिव, तो वहाँ पे वापिस वो करेगा तो वहाँ पे आर्टिकल का प्रयोग होगा। निश्चित है कि मैंने किताब दी थी, मैं वापस ले रहा हूँ। Can you turn off the light, जैसे मैंने कहा था can you turn off the light is in the, अगर लाइट वहाँ पे जगी हुई है तब भी मैं कह रहा हूँ कि इसे बंद कर सकते हो, तो वहाँ पे दा का प्रयोग हुआ। आगे हम देखें अगर सिंगुलर कॉमन नाउन से पहले आर्टिकल का, आर्टिकल का प्रयोग कर सकते हैं, पर का प्रयोग कर सकते हैं, पर वहाँ पे सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होता है। जैसे a dog is faithful animal, a dog is a faithful animal, singular noun है, द आर्टिकल कर सकते हैं, लेकिन सिंगुलर आपका वर्ब का प्रयोग होना चाहिए। आर्टिकल में दा है, ए है, एन है, इनका प्रयोग होता है। हम कर रहे हैं नाउन, कॉमन नाउन के साथ इसका प्रयोग कैसे किया जाता है। सिर्फ मैन के उल्लेख मात्र से अर्थ से मानव जाति निकलता है, मैन इज मॉर्टल। तो यहाँ पे, यहाँ पे जो है वर्ड यूज नहीं किया गया, यानी कि यहाँ पे आर्टिकल यूज नहीं किया गया। जब कोई, जब कोई नाउन किसी व्यक्ति के अंदर मौजूद गुण अभिव्यक्ति को व्यक्त करता है तो पूर्व, उससे पूर्व आर्टिकल का प्रयोग किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल द जज, moral of जज in him privileged upon the father, love of father for son and the sentence his son to death, sentences to his death. तो इस केस में देखें कि यहाँ पे गुण अभिव्यक्ति इसको करने से, दिखाने से, मतलब इसको वो प्रस्तुत करने से पहले वहाँ पे दा का प्रयोग कर सकता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ आप देखें, a mother feeling of motherhood was born in when the saw baby. तो आप यहाँ पे देखें आ मदर फीलिंग, तो यहाँ पे भी जब वो फीलिंग की बात आती है आ मदर, तो वहाँ पे इसका यूज़ किया गया आर्टिकल का आ, यानी ए आर्टिकल वहाँ पे लगाया गया। जब स्कूल, कॉलेज, मंदिर इत्यादि का उल्लेख उनके प्राथमिक उद्देश्य के संदर्भ में हो तो आर्टिकल का प्रयोग करें। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे दिया है children should go to school, I am go to temple every morning. तो यहाँ पे आप देखें इन केसेस में, लेकिन जब स्कूल, कॉलेज इत्यादि का उल्लेख किसी बिल्डिंग या स्थान के संदर्भ में तो आर्टिकल का प्रयोग करें। अब इसको आप कंपैरिजन करें, अब यहाँ पे आप देखें, आप इसको थोड़ा सा कंपैरेटिव करें। My house is behind a school, वो उसके पीछे है। The college is next to the temple, next to the temple. तो यहाँ पे देखें इनका प्रयोग किया गया है और ऊपर इसका प्रयोग नहीं किया गया है। इन केसेस में इसका प्रयोग नहीं किया गया है। जब कॉलेज, स्कूल इत्यादि उल्लेख प्राथमिक उद्देश्य के संदर्भ में हो तो आर्टिकल का प्रयोग करें, तब वहाँ पे आर्टिकल का प्रयोग होगा। तो आप इसका ध्यान रखें। नेक्स्ट है That is the abstract material noun. आप जानते हैं मटेरियल नाउन वहाँ भी, क्योंकि मटेरियल सिंगुलर अब इस फॉर्म में एब्स्ट्रैक्ट है, मटेरियल है नाउन के साथ सामान्यतः आर्टिकल का प्रयोग नहीं होता है। वैसे भी ये अनकाउंटेबल नाउन्स हैं, ए एन का प्रयोग हो तो, तो भी हो नहीं सकता है। For example abstract material noun का प्रयोग नहीं होता है, वैसे भी uncountable noun. Gold is precious, honesty is the best policy. अब जैसे the honesty is the best policy, gold uncountable है, अनकाउंटेबल है इसलिए वहाँ पे इसका यूज़ नहीं हुआ, लेकिन ऑनेस्टी गुण है तो honesty is the best policy. अगर लेकिन अगर हम इन नाउन का प्रयोग नीचे दिए गए सेंटेंस फॉर्मेशन में करें तो आर्टिकल दा का प्रयोग होगा। तो दैट इज सो इंपॉर्टेंट, ये भी एक इंपॉर्टेंट है कि आर्टिकल का प्रयोग नहीं होता है वैसे तो, लेकिन अनकाउंटेबल नाउन ए एन का प्रयोग हो तो आ, नहीं, ए एन का प्रयोग हो तो हो भी नहीं सकता है। यहाँ पे हम इसको प्रूफ करते हैं। अगर हम इन नाउन का प्रयोग नीचे दिए गए सेंटेंस में, जैसे आर्टिकल लगा, नाउन लगा और फिर ऑफ लगा, तो वहाँ पे दा का प्रयोग होगा। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आप एग्जाम्पल देखें, the cotton of Egypt is known for its superior quality. यहाँ पे दा लगा, ये अनकाउंटेबल है लेकिन यहाँ पे यूज हुआ, तो आप देखें एक्स्ट्रा वर्ड यहाँ पे लगा है, नाउन भी है साथ में ऑफ भी है। दो ऑनेस्टी ऑफ, यहाँ पे ऑफ का यूज़ किया गया और साथ में यहाँ पे आर्टिकल का यूज़ किया, तो यहाँ पे आर्टिकल के साथ ऑफ लगाया गया और बीच में साथ में नाउन आया, तब जाके इसका यूज़ किया गया। आगे चलें, use of article with adjective. आप जैसे विशेषण है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये सुपरलेटिव है, कंपैरेटिव डिग्री है, कौन सी डिग्री है इसके बारे में कौन दा वहाँ लगेगी नहीं। तो सुपरलेटिव डिग्री से पूर्व दा का प्रयोग किया जाता है। उदाहरण, he is the best student of our class, she is the most beautiful girl of our town. आगे बात करें, द कंपैरेटिव डिग्री से पूर्व आर्टिकल का प्रयोग होता है। कंपैरेटिव डिग्री है तो उससे पूर्व जैसे जब दो कंपैरेटिविटी होगी तो एक दूसरे से डायरेक्टली इनवर्सली प्रोपोर्शनल दिखाए जाएं। The more electricity you see the higher your bill be, तो यहाँ पे क्या लगा, दा। तो एडजेक्टिव में केसेस में ये यहाँ पे कंपैरेटिव डिग्री में यूज किया जाएगा। नंबर आगे देखें, the higher you rise the greater is the fall, तो यहाँ पे इनका यूज किया गया है आर्टिकल का। अगर दो में से एक का चुनाव किया जाए तो कंपैरेटिव डिग्री का प्रयोग होता है, तो दा वहां पे लगता है, लेकिन जिसके बाद ऑफ का प्रयोग होगा। He is a stronger of the two, comparative है, आप याद रखें, दैट इज इंपॉर्टेंट. पेपर्स में आएगा तो वहां पे आप देखें, अगर वहां पे वो कंपैरेटिव कर रहा है और वहां पे वो दा लगा रहा है तो ऑफ वहां पे यूज किया जाएगा।
अब he is the better of the two players, तो यहाँ पे भी ऑफ लगा है और यहाँ पे ये आर्टिकल का यूज हुआ है। अगर सभी में से एक का चुनाव किया जाए तो सुपरलेटिव डिग्री का प्रयोग होगा। सुपरलेटिव डिग्री के पहले भी आर्टिकल दा, उसके बाद ऑफ का प्रयोग होगा। यहाँ भी देखें शी इज द बेस्ट, लेकिन साथ में क्या लगा, of. She is the best of all the player, तो दा के साथ क्या लगा, ऑफ। सुपरलेटिव डिग्री में भी ऑफ का प्रयोग दा के साथ किया जाएगा। फॉर एग्जाम्पल दा, जब एडजेक्टिव जैसे ऑनेस्ट है, रिच है, पुअर है, मीक इत्यादि से पहले दा हो तो पूरे वर्ग को संबोधित करता है, इनके साथ पूरे वर्ग का प्रयोग किया जाता है। द ऑनेस्ट आर ऑलवेज रिवॉर्डेड, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। ये जितने वर्ड हैं, द रिच एक्सप्लिट द पुअर, आप इसको यहाँ पे आर्टिकल का यूज किया गया। आगे है, जब किसी प्रॉपर नाउन के बाद कोई एडजेक्टिव नाउन उसी नाउन को क्वालिफाई करते हुए लगाया जाता है तो प्रॉपर नाउन के बाद दा का प्रयोग होता है। For example Ashoka the great, the great Akbar, Napoleon the warrior, तो इनके साथ वहाँ पे प्रॉपर नाउन जब कोई एडजेक्टिव उसकी विशेषता बताता है, क्वालिफाई करता है, तो उसके साथ दा का प्रयोग किया जाता है। आगे है ऑर्डिनल्स से पूर्व का प्रयोग, जैसे first, second, third, ordinals one two three cardinals कह, कहलाते हैं। तो यहाँ पे आप chapter of two, chapter two of this book is very difficult, the second chap-, the second chapter of this book is very difficult, volume one is on verbs, volume is one of on, तो यहाँ पे दैट इज रॉन्ग। तो आप देखें यहाँ पे ऑर्डिनल से पूर्व दा का प्रयोग किया जाता है। The first, the one, adjective same एवं होल के पूर्व ऑल बोथ के साथ आर्टिकल का प्रयोग किया जाता है। सिंपल है, सेम और whole. He is the same boy that met in the market, the whole period was wasted, तो यहाँ पे आर्टिकल का प्रयोग किया गया सेम और होल के विषय में। आगे नेक्स्ट एट, फी और लिटिल के साथ आ एंड दा का प्रयोग किया जाता है, जिनके अर्थ बदल जाते हैं। आप देखें आ फ्यू, अगर आप बात करें दा फ्यू, अगर आप बात करें वहाँ पे आ लिटल, दा लिटल, तो ये सारे, सारे जो वर्ड हैं हमने पढ़े हैं, जैसे ही इनका यूज़ होता है तो उनका मीनिंग वहाँ पे बदल जाता है। द एडजेक्टिव के पहले so, as, too, how, quite का प्रयोग होता है, जो उसके बाद ए एन इनडेफिनेट आर्टिकल प्रयोग किया जाता है। For example, it is too heavy a box for me to carry, Rohit is not so big businessman as you think. तो as, so, as, too, how और क्वाइट का प्रयोग होता है तो उससे उसके बाद ए एन आर्टिकल का प्रयोग किया जाता है, ये भी अपने आप में इंपॉर्टेंट है। तो आगे हम देखें ए और एन और वन के बीच अंतर, that is the last. A का मतलब भी एक है, एन का मतलब भी एक है, वन का मतलब भी एक है। ए एन आर्टिकल जब, जबकि वन एक एडजेक्टिव है, आप याद रखें वन जो है वो एक एडजेक्टिव है, ये एक एडजेक्टिव है। और प्रतिदिन, प्रति सप्ताह, प्रति किलो कीमत वर के लिए आ का प्रयोग किया जाएगा, वन का नहीं, वन का नहीं। Ten rupees a kilo, four times a day, तो इनके लिए जो है आपको आ का प्रयोग किया जाएगा। ए एवं वन का नाउन का प्रयोग करने पर भिन्न भिन्न अर्थ निकलता है। ए एन का अर्थ एनी या एवरी से भी होता है। ए और वन नाउन के साथ। One cow is not enough for the family's requirement. आगे आप देखिए वन का प्रयोग अनदर अदर के साथ किया जा सकता है, ए का प्रयोग नहीं। तो इन शब्द के साथ अनदर और अदर, इनके साथ क्या लगाया जाता है हमेशा वन, ए नहीं लगाया जाता। आप इसको भी ध्यान से देखें कि वहाँ पे जैसे फॉर एग्जांपल ऊपर एनी और एवरी है तो वहाँ पे ए और एन का अर्थ, ए और एन का अर्थ एनी और एवरी से भी होता है। वैसे यहाँ पे दा का प्रयोग एन अदर अदर के साथ किया जा सकता है, आ का प्रयोग नहीं। जैसे one student wants to study, another wants to play, one day comes the other day he does not. आगे चलें तो that is the five. One का प्रयोग day, week, month, year, summer, winter etcetera के नाम के पूर्व किया जा सकता है जो उस दिन समय होने वाली उस घटना के संदर्भ में प्रयुक्त होता हो। For example one night there was a terrible storm, one day Ravana come to Sita's cottage. तो वन का प्रयोग इनके साथ किया जा सकता है इससे पूर्व। नंबर छः पे वन डे का प्रयोग किसी दिन के अर्थ में किया जा सकता है। One day you will realise, one day you will feel. तो इनके यहाँ पे हम इसको वन कर सकते हैं, वन का प्रयोग हम यहाँ पे कर सकते हैं। दा सेवन, सेवन प्रयोग ए आन प्रोनाउन के समक्ष भी किया जाता है। उदाहरण के लिए did you get any breath, yes I manage to get one. One का बहुवचन उक्त प्रयोग में सम होगा। Did you get breath for your party workers, yes I manage to get some. तो that is the last. Noun की रेपिटेशन के बचने के लिए प्रोनाउन वन का प्रयोग किया जाता है। This is car better than that one. तो दैट इज फिनिश टुडे। हमने ये पढ़ा सारा। दोस्तों मैं फिर से आपको बता दूं कि हम जो हैं Army गुरु के नाम से हमारी ऐप भी है, जहाँ पे डिफेंस के सारे कोर्सेज वहाँ पे करवाए जाते हैं, specially for the GD, army clerk, technical education havildar, SSC, उस SSC के सारे विंग्स जो हैं, चाहे वो सीआरपीएफ, आईटीबीपी, जो जितने भी हैं वो सारे विंग्स तैयार किए जाते हैं। वहीं हम एक और ऐप लेके आ रहे हैं जहाँ पे स्टेटहुड के सारे एग्जाम वहाँ पे हम आ, वहाँ पे डिस्क्राइब करेंगे। competitive Exam के लिए ये हमारी पहल है और हम ऑनलाइन भी पढ़ाते हैं, तो आप इसका और ज़्यादा फ़ायदा लेने के लिए हमारे साथ बन सकते हैं, बने रह सकते हैं और हमारे साथ काम भी कर सकते हैं। तो हम आपको बताएं कि हमने शुरू से फिर से बात करें, द ए ए दो जो आर्टिकल हमने पढ़े द ए एन, तो वो बिल्कुल साधारण भाषा में ए और एन जो हैं वो निश्चित अनिश्चित हैं और दा जो है वो डेफिनेट है। यही इसका सबसे बड़ा पहलू है। तो नमस्कार दोस्तों, आ, इसी के साथ जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।